नमस्कार, Asianetnews Hindi में आपके साथ मैं श्रीकांत सोनी। आप देख रहे हैं एक्सपर्ट से चर्चा। देश भर में नागरिकता कानून का विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस बीच केरल में विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित हो चुका है कि राज्य में ये लागू नहीं होगा, इसे रद्द करने का ये प्रस्ताव पास हुआ। इसी पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ लॉयर प्रमोद सक्सेना जी, जिनसे हम समझेंगे कि प्रमोद जी बहुत बहुत स्वागत आपका Asianetnews Hindi में। कितना ये संवैधानिक है, क्योंकि वहां के राज्यपाल ने इसे असंवैधानिक करार दे दिया है।
देखिए, राज्यपाल संविधान के ही प्रतिनिधि होते हैं किसी भी राज्य में, और जब उन्होंने असंवैधानिक करार दिया है तो वो सौ प्रतिशत सत्य बात है कि इस तरीके का प्रस्ताव बिल्कुल असंवैधानिक है, संविधान की भावनाओं के भी विपरीत है वो, क्योंकि संविधान ने सबको कार्य विभाजन और अधिकारों का विभाजन स्पष्ट तौर पे किया है।
जी जी।
हमारे संविधान में सातवीं अनुसूची है, उस सातवीं अनुसूची में तीन पार्ट हैं, एक है यूनियन लिस्ट, एक है स्टेट लिस्ट और एक है कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जो अधिकार है वो केंद्र का है और पार्लियामेंट के माध्यम से कानून बनते हैं उसमें। स्टेट, स्टेट लिस्ट में जो स्टेट लेजिस्लेचर होता है, विधानसभा, उसके माध्यम से जो स्टेट की सूची में जो विषय हैं उन विषयों पे कानून बनाने का राज्य को अधिकार है। और कॉन्करेंट लिस्ट मतलब दोनों को अधिकार है, लेकिन जो केंद्रीय कानून होता है वो अधिमान्य होता है स्टेट के कानून पे। ये स्थिति संविधान की स्पष्ट है। नागरिकता संबंधी जो विषय है, नागरिकता के विषय में जो आर्टिकल फाइव है हमारा टू इलेवन जो प्रोविजंस हैं उसमें सिर्फ कॉन्करेंट जो यूनियन लिस्ट है, यानी केंद्र का जो सूची है, उस केंद्र की सूची के माध्यम से कानून बनाया जा सकता है। तो स्टेट को ना तो किसी तरह का प्रस्ताव पास करने का अधिकार है, ना उसमें किसी तरह का कोई अमेंडमेंट करने का अधिकार है, ना ही किसी प्रकार का कोई भी अधिकार नागरिकता के संबंध में राज्यों को है। इसलिए इस तरीके का जो प्रस्ताव है,
लेकिन प्रमोद जी, मैं रोकना चाहूँगा, फिर ये क्यों राजस्थान के सीएम कह रहे हैं अशोक गहलोत की लागू नहीं होगा, हम यहाँ पर राजस्थान में लागू होने नहीं देंगे? क्या केंद्र और राज्य की क्या शक्तियां हैं राज्यों की इसे रोकने के लिए, या फिर जो केंद्र ने ये कानून बना दिया वो लागू होना ही है?
मैं, मैंने कहा ना, स्पष्ट जो कार्य विभाजन है, स्पष्ट अधिकारों का विभाजन है। नागरिकता संबंधी कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल केंद्र को है, इसलिए किसी भी राज्य को यह अधिकार है ही नहीं कि वो इसके संबंध में लागू करे या ना करे, ऐसा कह भी सके। कह रहे हैं राजनीतिक मामले में। वैसे आपको एक जानकारी दे दूं कि राजस्थान में इस कानून के बनने के बाद कुछ लोगों को नागरिकता दी जा चुकी है, इसलिए बिल्कुल तो इसलिए ये कहना एकदम से विचित्र सी बात है कि हम लागू करेंगे या नहीं करेंगे, भावनाओं वाली बात है।
जी, बिल्कुल, आठ लोगों को।
उनने अपनी भावनाएं व्यक्त करी हैं, जो जिस दिशा में वो लोग काम, एक राजनीतिक पर्पज से काम कर रहे हैं।
और नए संशोधित कानून के बाद पहला राज्य राजस्थान ही है जहाँ पर नागरिकता दी।
बिल्कुल ठीक बात है, राजस्थानी है और गुजरात है जहाँ पे कि नागरिकता दी गई है इस कानून के तहत। लेकिन ये कहने वाली बात है, बाकी ये तो एक तरीके से संविधान की जो बात की जा रही है उस संविधान की भावनाओं के खिलाफ काम करने वाली बात हो गई, संविधान का उल्लंघन करने वाली बात हो गई कि जो आपको अधिकारिता नहीं है उस विषय में आप बोल रहे हैं, तो ये अपने आप में विचित्र सी बात है।
बिल्कुल। अ, सर, एक चीज़ और भी जानना चाहूँगा कि जो लगातार विरोध प्रदर्शन चल रहा है, हालांकि यहाँ पर मुख्यमंत्री पीजे ने ये कहा है कि धर्मनिरपेक्षता का कारण बताया उन्होंने और इसलिए वो प्रस्ताव लेकर आए और उसे पास हुआ।
देखिए, हमारा जो देश का जो संविधान है वो कहाँ लागू होगा? हमारी टेरिटरी में होगा ना। तो जो दूसरे देश, यहाँ ये कानून दूसरे देश के नागरिकों के संबंध में है भाई, इतनी मोटी बात भी अगर कोई जानबूझ के अगर भ्रम फैलाना चाहते हैं तो बात अलग है, उनकी नीयत समझी जा सकती है, क्योंकि ये कानून जो है वो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के नेशनल्स के लिए है, ये भारत के नागरिकों के लिए नहीं है। इसलिए जो आर्टिकल 14 की या ये जो बातें की जा रही है ये सब बेमानी है। इससे ना कोई धर्मनिरपेक्षता जैसी तो कोई चीज़ है ही नहीं। पंथ निरपेक्ष शब्द हमारी प्रस्तावना में है, तो पंथ निरपेक्षता की जो भावना है, जो आर्टिकल 14 टू 21 जो सारा डिस्क्रिप्शन दिए गए हैं, उसमें इसका कोई वायलेशन नहीं होता है। और अगर वायलेशन होता होता तो अभी तक सुप्रीम कोर्ट उस पर स्टे दे चुकी होती, या कोई ना कोई महानुभाव सूरवीर जो इतना है वो सुप्रीम कोर्ट के समक्ष इसको जाके और स्टे करा चुका होता।
बिल्कुल, आपके हिसाब से क्या तीन जो बड़े भ्रम हैं जो फैलाए जा रहे हैं, क्या मिसकम्युनिकेट किया जा रहा है?
देखिए, सबसे बड़ा भ्रम तो यही फैलाया जा रहा है कि इससे देश के अल्पसंख्यकों से संबंधित बताया जा रहा है। देश के अल्पसंख्यकों से इसका कोई लेना देना नहीं है। ये जो तीन देश हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश, इन तीन देशों के अल्पसंख्यकों के बारे में बात कर रहा है। उसके लिए भी क्यों? क्योंकि इन तीनों देशों के जो संविधान है वहाँ पे राजधर्म की व्यवस्था है, वहाँ पे जो इस्लाम है उसको एक स्टेट रिलीजन के रूप में मान्यता दी हुई है। उसकी वजह से कुछ लोग उसका फ़ायदा उठाकर जो वहाँ पे अल्पसंख्यक हैं, जैसे हिंदू हैं, सिख हैं, जैन हैं, पारसी हैं, ईसाई हैं, जो वहाँ के नैसर्गिक और मूल निवासी हैं, उनको परेशान किया जाता है। और चूंकि ये देश विभाजन के पहले भारत के ही अंग थे, बांग्लादेश और पाकिस्तान तो, और अफगानिस्तान उससे कुछ समय पहले, तो उस वजह से एक हमारा नैतिक दायित्व ये हो जाता है भारत का, चूंकि हमारा पंथ निरपेक्ष संविधान है कि जो कोई हमारे देश के पार्ट रहे हैं, कभी अगर ये देश विभाजन नहीं होता तो ये हमारे नागरिक ही होते ना, तो इनके साथ अगर प्रताड़ना धर्म के आधार पर हो रही है तो हम उल्टा बल्कि ये है कि उस पंथ निरपेक्षता की भावना के अंतर्गत इनको संरक्षण देने के लिए नागरिकता देने का प्रावधान किया। इस बिल में ऐसा कुछ नहीं है कि नागरिकता ली जा रही हो किसी की, ऐसा कुछ है ही नहीं, बल्कि ये नागरिकता देने का कानून है, वो भी हमारे देश के नहीं, जो दूसरे देश से आए हुए प्रताड़ित लोग हैं और जो ईमानदारी से ये बताकर आए हैं, उनके पास अपना पासपोर्ट है अपने देश का, वो वीज़ा लेकर आए हैं और उन्होंने आधिकारिक रूप से ईमानदारी के साथ शरण मांगी है भारत से। वो घुसपैठिए नहीं है, चुपचाप घुस के नहीं आए, देश को नुकसान पहुंचाने नहीं आए वो। ऐसा घुस गए बॉर्डर से और फिर ऐसा नहीं है, वो वीज़ा के साथ, पासपोर्ट के साथ अपनी आइडेंटिटी बताकर जो लोग आए हैं उनके लिए ये कानून है।
बिल्कुल सर, एक चीज़ और जो लगातार विरोध प्रदर्शन इसमें हो रहा है अभी भी, तो अगर सरकार इसमें परिवर्तन करना चाहेगी तो फिर उसकी क्या प्रक्रिया होगी? वापस राष्ट्रपति से साइन करवाना होगा, राज्यसभा लोकसभा में वापस पास होगा?
देखिए, जिस प्रक्रिया से कोई कानून बनता है उसी प्रक्रिया से वो आ,
मतलब कोई भी एक परिवर्तन होता है तो प्रोसेस पूरी वही होगी।
कोई भी प्रोसेस वही होगी उसमें। वैसे कैबिनेट के डिसीजन से अध्यादेश ला सकती है सरकार, कभी भी सरकार को एक अधिकार होता है अध्यादेश लाने का भी, तो अध्यादेश लाके भी कुछ परिवर्तन कर सकती है, उसमें कोई अड़चन नहीं है कानूनी। लेकिन वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए ऐसा लग नहीं रहा कि सरकार ऐसा कुछ करने वाली।
बिल्कुल, इस कानून में क्या संभावित मतलब संशोधन किए जा सकते हैं आपके नज़रिए?
आ, इस कानून में ऐसा कोई, अगर इसमें कोई भी परिवर्तन किया जाएगा तो इस कानून का तो मूल उद्देश्य ही खत्म हो जाएगा। ये जो प्रताड़ित, धार्मिक रूप से प्रताड़ित लोग हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में, उनके संरक्षण के लिए या उनको एक सहयोग या मानवीय ह्यूमैनिटी के आधार पे उनको सहयोग करने के लिए उन्हें नागरिकता देने का कानून है। अब इसमें किसी भी तरह का अगर संशोधन होता है तो वो भावना ही समाप्त हो जाती है।
बिल्कुल, वो अगला सवाल में वही करना, अगर इसमें मुसलमानों को भी शामिल किया जाता तो फिर इसकी ज़रूरत ही नहीं होती।
तो फिर विभाजन की जरूरत क्या थी देश के? भाई देश का विभाजन हुआ धर्म के आधार पे और उन्होंने हमारे, उन्होंने जो अपने संविधान बनाए वो धार्मिक आधार पे। तो मुसलमानों को अधिकारिता देते हुए, प्रधानता देते हुए उन्होंने कानून बनाया, अपना संविधान बनाया। तो मुसलमान तो वहाँ प्रताड़ित है नहीं धार्मिक आधार पे, और ये कानून की जो भावना है वो धार्मिक आधार पर प्रताड़ित लोगों को मदद करने की है। तो फिर इसको मुसलमानों को शामिल कैसे किया जा सकता है? इसमें ये जो मांग उठा रहे हैं ये उनसे ही समझने का विषय है, क्योंकि आम जो सामान्य प्रज्ञा का व्यक्ति है, सामान्य बुद्धिमत्ता का व्यक्ति है, वो तो इस बात को ना समझ सकता है और ना उसकी समझ में आएगी ये बात।
बिल्कुल, और सुप्रीम कोर्ट पहले ही इनकार कर चुका है इसको लेकर,
नहीं, सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है मामला, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में कोई भी कानून को जब चैलेंज किया जाता है तो प्राइमा फेसी देखा जाता है, प्रथम दृष्टिया क्या चीज़ है। तो प्रथम दृष्टिया अगर कानून में कोई गड़बड़ लगती तो सुप्रीम कोर्ट मुझे लगता है तुरंत स्टे करता। चूँकि ये मामला एक आर्टिकल 14 ठीक से पढ़ा नहीं है लोगों ने, एक राजनीतिक राजनीतिक उद्देश्य के साथ विरोध हो रहा है, इसलिए अगर आर्टिकल आर्टिकल 14 में समानता की बात, जो भारतीय टेरिटरी में जो लोग रहते हैं उनके साथ कानून कोई किसी प्रकार का भेद नहीं कर सकता।
वो समझना चाहेंगे हम आपसे।
मतलब वो लोग जो भारत में रह रहे हैं कानूनी तौर पे, तो जो गैरकानूनी तौर पे घुसे हुए हैं उनके लिए एक तो आर्टिकल 14 में कोई प्रोटेक्शन नहीं है, नंबर एक। दूसरी बात है कि प्रोटेक्टिव मेज़रमेंट की व्यवस्था आर्टिकल 14 जैसे हमारे यहाँ कानून के समक्ष सब समान अधिकार है तो फिर आरक्षण क्यों है भाई? आरक्षण संवैधानिक कैसे है? वो ऐसे है कि प्रोटेक्टिव मेजर्स अगर लेती है सरकार किसी कमज़ोर वर्ग के संरक्षण के लिए, अगर कोई उपाय करती है तो वो आर्टिकल 14 से एग्जेम्प्ट किए गए। तो ये भी कौन सा वर्ग है जो पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में प्रताड़ित वर्ग है, तो उसको प्रोटेक्शन के लिए प्रोटेक्टिव मेजर के तहत ये कदम उठाया गया है, ये कानून लाया गया है। इसलिए ये आर्टिकल 14 का वायोलेशन कहीं से भी नहीं है, किसी भी दृष्टिकोण से नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। एक आखिरी सवाल और सर, केंद्र और राज्य की शक्तियाँ क्या-क्या होती है कोई भी कानून के अंतर्गत, वो भी आप बता दीजिए।
एक हमारा शेड्यूल सेवन है, उसके लिए संविधान का शेड्यूल सेवन पढ़ना चाहिए सबको। शेड्यूल सेवन में तीन तरह की सूचियां हैं, है ना। एक है यूनियन, यूनियन लिस्ट कहते हैं उसको, उसमें 98 जो सब्जेक्ट हैं उन पे केवल और केवल केंद्र को यानी कि पार्लियामेंट को कानून बनाने की शक्ति है, जिसमें हमारा डिफेंस भी आता है, बीएसएफ आता है, है ना, नेवल आता है, एयर आता है, इस टाइप की जो बातें हैं ये इसमें केंद्र ही कानून बना सकता है।
जी,
दूसरी सूची है स्टेट सूची, इसमें 66 सब्जेक्ट हैं जिसमें एजुकेशन है, आ, हाँ, प्रबंधन, राज्य का जो प्रशासन है, पुलिस है, कुछ चीज़ों को छोड़ के सीआरपीएफ वगैरह जो इस डिस्टर्ब एरिया वाले छोड़ के बाकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है, गृह विभाग जिसको बोलते हैं हम, इस तरह के जो कानून बनाने की ताकत विधानसभा को है।
राज्य सूची इसको
तीसरी है कंटेंट लिस्ट, इसमें 47 सब्जेक्ट हैं, इसमें केंद्र भी कानून बना सकता है और राज्य भी, जैसे एजुकेशन है, हेल्थ है, इस टाइप की कुछ बातें ऐसी हैं जिनमें केंद्र भी कानून बना सकता है और स्टेट भी बना सकते हैं, लेकिन केंद्र का जो कानून होता है वो उसको माना जाता है। अगर दोनों स्टेट में भी कानून है कोई और केंद्र का कानून भी है तो फिर केंद्रीय कानून को मान्यता देनी पड़ेगी। इसलिए एक स्पष्ट शक्तियों का विभाजन है सेवन शेड्यूल में, इसलिए किसी तरह का कंफ्यूजन है ही नहीं, तो अनावश्यक उसे फैलाने की जरूरत भी नहीं। भैया आपका सब्जेक्ट है स्टेट का, उस पर आप कानून बनाइए और आपको कोई आपत्ति है, अब यूँ कानून व्यवस्था भी स्टेट का ही मामला है, यानी जो कोर्ट्स होती हैं उसमें भी हाई कोर्ट के अधीन जितने भी न्यायालय होते हैं उनमें जो काम होता है उससे रिलेटेड कानून जैसे सीआरपीसी, आईपीसी, इनमें भी अमेंडमेंट कर सकती हैं स्टेट, लेकिन अगर केंद्र का कोई अमेंडमेंट आ गया तो वो केंद्र का माना जाएगा, स्टेट अमेंडमेंट उस सीमा तक नहीं माना जाएगा जिस सीमा तक कि वो केंद्रीय कानून से जो लागू है उससे वो कहीं ओवरलैप करता हो।
बिल्कुल, क्योंकि हस्तक्षेप का अधिकार नहीं है, इसीलिए विरोध प्रदर्शन हो रहा है। विरोध करके आप प्रदर्शन करके विरोध जता सकते हैं और इसीलिए जो नागरिकता कानून है वो पूरे देश में लागू हो चुका है, लेकिन बावजूद इसके लगातार विरोध प्रदर्शन भी चल रहे हैं और राज्य इसमें कुछ भी हस्तक्षेप नहीं कर सकता, अधिकारी नहीं है, ये कहना है वरिष्ठ लॉयर प्रमोद सक्सेना जी का। बाकी खबरें के लिए आप जुड़े रहिए asianetnews Hindi के साथ।
नागरिकता।